हलो स्टूडेंट्स कैसे आप लुग तो हम वापस आये हमारे वीडियो लेक्चर के सीरीज में जहां पर हम हम अभी हम में सबसे इंपॉर्टन टॉपिक जिसमें मैक्जीमम टाइम कोश्चन्स पूछे है वो है आरेस अब जो स्टेट बोर्ड के बच्चे है उनके लिए यह जो टॉपिक है वो टॉपिक उन्होंन लेकिन ओल्ड इलाबस में वो नोट बॉपिक में इन्वाल था मुझे ऐसा लगता है कि यह जो टॉपिक है यह सबने पढ़ना चाहिए क्योंकि यह अगर आपको समझ में आता होगा तो आपको कॉन्फिग्रेशन के बारे में बहुत सारी चीजे समझ में आना आसान हो जाता है ठीक है तो लेकिन जो CT और NEET और JW की प्रिपेशन कर रहे हैं उन्होंने तो इस वीडियो को देखना चाहिए तो हम सिरू करते हैं विद आर एंड एस कॉन्फिग्रेशन सबसे पहले देखते हैं आर एन एस कॉन्फिग्रेशन क्या बताता है आर एस कॉन्फिग्रेशन शूद नस्चीत पुर्ण्चेश्म शुक्रेशन सुट वेली कॉन्फिग्रेशन पॉस्चेशन पॉ편 यदिग्रेशन पॉड थ雨 कि काईरल मॉलीक्यूल काईरल मॉलीक्यूल के विच रिस्पेक्ट टू आटम कैसे अरेंज है इसके इंफर्मेशन जो देता है वो को नहीं तो आरे कांफिगरेशन अब हमको पता है काईरल कार्बन यानि क्या होता है काईरल कार्बन यानि ऐसा कार्बन जिसको चार्ड डिफरेंट ग्रूप अटाइच हो गए उसको हम क्या कहते है काईरल कार्बन या फिर असेमेट्रिक कार्बन या फिर स्कियोजेनी सेंटर विच इस जीव special arrangement है कि इसकी तो chiral molecule की, इसकी information देने वाला configuration यहने कोई सो configuration, RS configuration, okay, दुसरा point है, RS configuration, R and F configuration works on priority, priority rules, अब यह priority rules क्या है, तो हम क्या करते है, हम priorities assign करते हैं, अब priorities assign करना यह नहीं क्या होता है, तो simple concept understand करो, देखो, मेरे लिए, मेरे लिए, सबसे पहली priorities है, कि मैं आप से पैसे लो, यह मेरी सबसे पहली priority है, मैं आपको सीखा हूंगा नहीं, मेरे सबसे पहली priority है, कि मैं आप से पैसे लो, यह मेरी सबसे पहली priority है, कि नहीं, मेरे सबसे पहली priority क्या है, priority number one, कि मैं मेरे बच्चों को जितना अच्छे से कि मैस्षी सीखा सखू यह मेरी सेकंड प्रायरीटी किया है कि आप गोलोगे पैसे लेना नहीं पिर मेरी सिकंड पूरिटी यह है कि neural scroll Path ya वो आपको समझ में आना चाहिए ये मेरी सेकंड प्रायरीटी उस केबाद मेरी 3rd priority है जो मैंने आपके ओपर मेहनत कर रहा हो वो मेहनत का फल मुझे मिलना चाहिए तो मेरी 3rd priority देगी कि मुझे आपते पैसे मिलने चाहिए या फिर एक like एक subscribe या फिर एक share मिलना चाहिए ठीक है तो इसको हम बोलते priorities अब priorities assign करना higher priority first priority क्या है तो priorities assign करना है first priority कुणसी second priorities कुणसी एक third priorities कुणसी तो priorities assign करके हम क्या कर सकते है तो RS configuration लिख सकते है ठीक है अब आपको priorities के rules पता होने चाहिए तो सबसे पहला rule लिखता हूँ मैं rules for priorities rules for priority आपको कैसे किस तरह से priorities भी नहीं है उसके मैं पहला लिक्ता हूँ highest highest priority must go to that atom which contain highest atomic number अगर highest atomic number होगा तो priority भी high हो ठीक है अब इसको मैं example से explain दाता हूँ for example मैं मेरा favorite example लिखता हूँ हमेशे के दिरा जिसका molecular formula है CH, CL, BR और I एक carbon है जिसको iodine attach है, bromine attach है, hydrogen attach है और साथी साथ को नटाइज है तो chlorine attach है ठीक है अब ये asymmetric carbon है जिसको मैंने astraling marks represent किया अब मुझे priorities assign करनी है तो मैंने देखो rule के लिका है highest priority must go to that carbon atom which contains highest atomic number अब अगर आप इन स्वब में देखोगे तो सबसे ज़्यादा अगर किसी का atomic number होगा तो वो होगा iodine का चीक है तो मैं इसको highest priority देखो, highest priority means number 1 अब देखो, उससे कम atomic number किसका है, तो bromine का है तो bromine को मैं उससे lowest priority देता हूँ, यानि priority number 2 यानि मैं क्या कर रहा हूँ, तो ranking देखो, इसका rank number 1, इसका rank number 2 अब देखो, तीसरा अगर किसी का atomic number का मैं वो को नहीं तो वो है chlorine, तो chlorine को मैं देता हूँ, atomic number, priority number 3 और चवती priority मैं देता हूँ, hydrogen, तो इस ता से इसको हम कहते, assigning priority और यह assigning priority का rule number 1 है, जिसका कहना है, कि priority ऐसे assign करो, जिससे क्या होगा, तो highest atomic number वाले को highest priority देना, और lowest atomic number वाले को lowest priority देना, यहने जितना atomic number है, उसकी priority उतनी ज्यादा, तो यह पहला rule है, यह पहला rule, note down कीजिए, फिर हम अगले rule की तरफ जाए। तो देखे, students, हम अगले rule की तरफ बढ़ते हैं, second rule, rule number 2, rule number 2, for assigning priority, कभी-कभी chalk हमारा दोखा देता है, देखो, rule number 2, अब rule number 2 क्या है, if priority cannot be given on the basis of atomic number 2, next atom attach to it is considered अब देखो, इसका मतलब क्या होता है, ठीक है, एक्जम्बल के साथ लेटे है, एक कार्बन है, कार्बन है, कार्बन सेंटर यानि चार, डिफ्रेंट ग्रूप लगे होंगे, आए, उसके बाद मैं यहां लगाता हूँ, CH3, मैं इसको ओपन करके निकलता हूँ, CH3, ओकी, फिर यहां पे मैं लगाता हूँ, हाइड्रोजन, और बिलो दे प्लेन, मैं यहां लगाता हूँ, C, H, H, C, H, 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 ठीक है, अब हमको पहला रूल फॉलो करना है, पहला रूल क्या कहता है, कि जिसका atomic number अगर जणादा होगा, उसको अब first priority दो, तो इसका atomic number सबसे जदा है, तो यह first priority होगा, अब हमको second priority देनी अब second priority में देखो ये carbon है और ये भी carbon है याने दोनों का atomic number है वो क्या है तो वो same है ठीक है अगर दोनों का atomic number same है तो इनमें हम अभी priority नहीं दे सकती तो हम क्या करते हैं अब हमको पता है hydrogen बसकर डज नम्बर सबसे लुइस्ट है तो मैं क्या करता हूं इसको सबसे लुइस प्राइटी देका हो फिर हों 첫 गबनें के यह दोनों भी कारबन है और दोनों का भी आपारक यह सेम है अंगहरो अगर होगा तो आपको क्या करना है उससे next atom को consider करना है आप carbon को कौन आठेज है hydrogen hydrogen 예쁜 है reidrogen väre гd तो इनका atomic number लो किन इस carbon को को इटहाँ इस carbon है तो ये carbon और चाह horror इरे करोग से है जादा है लेकिन ये carbon को तो hydrogen as compared to hydrogen as compared to hydrogen इस carbon का atomic number क्या रहता highest तो इसलिए हम इसको highest priority देंगे यानि priority number 2 उसको देंगे हम priority number 3 1 और 4 ता हमारा fix दी था तो इस तरह से अगर atom अगर से हो जाते है तो हम उससे next atom को consider करके वहाँ पे priority assign करते है तो ध्यान में रखना अगर कहीं पे भी tie हो जाए दोनों की बीच में atomic number में तो उससे जो next atom present है उसकी तरफ देख लेना ताकि आपकी जो assigning priority का rule है वो clear रहे आप क्या कीजिए इसे note down कर लीजिए फिर हम देखते है rule number 3 rule number 3 for assigning priority तो rule number 3 भी हम पहले लिक लेते देख रूल number 3 क्या कहता है if double bond or triple bond is present then it is duplicated and triplicated अब इसका मतलब भी हम समझ लेगे पहले आप यह सब note down कीजिए फिर मैं मैं बता हूंगा आपको की duplicated or triplicated कैसे किया जाता है तो देखे students मैं simple example से आपको explain करता हूँ देखो duplicate or triplicated कैसे करना पहले हम एक समझ लेंगे और बात में आगे जाएंगे ठीकिए अब देखो यहाँ पे carbon और oxygen की बीच में double bond ठीक है एक example है आपके समने जिसमे क्या है carbon और double bond oxygen अब इसका आपको और oxygen को भी क्या लगे होगे तो दो कारबन ओके ठीक है अब समझ लो इसको मैं क्या बात कर रहा हूँ carbon और oxygen की बीच में double bond है तो आपको यह consider करना पड़ेगा कि carbon को कितने oxygen लगे तो दो लगे और oxygen को कितने carbon लगे तो वह कितने लगे है तो लोगे अब आप एक बात ध्यान में रखो अब इन दोनों के बीच में bond है देखिए carbon और oxygen की बीच में तो एक तो वह अटेज हो गया दूसरा द्राव के फिर से और और detail में समझते हैं अब देखो यहां पर आपको क्या consider करना है कारबन और nitrogen की बीच में अगर ट्रिपल बॉंड है तो आपको यहां समझना होगा कि एक कारबन को कितने nitrogen अटेज है तीन ओके और nitrogen और carbon की बीच में अगर ट्रिपल बॉंड है तो इसका मतलब यहां पर आपको यह consider करना पड़ेगा कि nitrogen को कितने कारबन अटेज होंगे तो तीन कारबन अटेज होंगे अब देखो एक बॉंड उनके बीच में कारबन और nitrogen का तो मैं क्या करता हूँ यहां से नाइट्रोजन रिमूग और से कारबन रिमूग करता हूँ इसको ट्रिपलिकेट कर दिया देखो यह कारबन को कितने नाइट्रोजन होने चाहिए तीन यह देखो एक दो और तीन यह देखो मैंने इसको क्या कर दिया ट्रिपलिकेट कर दिया यानि अगर ट्रिपल बांड होंगा तो तीन आइटम ड्रॉ करने होगे और डबल बांड होगा तो दो करने होगे ठीक है नाइट्रोजन ने करबन क उतने उसको आइटम आपको अटेच करना है वही एटम ठीक़े सिरसे एक एग्जम्पल लेता हो देखो एक्जम्पल ch2 double bond nh2 अब आपको इसका duplicate structure ड्रॉ करना है ठीक है क्योंकि उसके बीच में कुंसा bond है तो double bond है ठीक है अब देखो ये carbon को कितने nitrogen attach होने चाहिए तो दो तो अगर दो होने चाहिए तो एक ये है एक मैं क्या करता हूँ अब हमको पता है अगर यहां पर double bond होगा तो हमको पता है कि nitrogen को कितने carbon अध्य तो एक मैंने ड्रॉ कर दिया तो देखो मैंने क्या किया तो structure को क्या किया तो मैंने duplicate किया और एक example लेते देखो एक्जम्पल ठीक है कि अब देखो कार्बन और सुल्फर में डबल बॉंड है तो इसका मतलब यह है कि यह सुल्फर को दो कार्बन अटेज होने चाहिए तो एक यह जोने गरेटा है लीच में ऑ मिकर ऑ preocup देखो अ उसको धिकstäय करना या फिर प्रिप्लीकेट ऐसाइन करूंगी तो आपको डुप्लीकेट और प्रिप्लीटा करना सीखना पड़ेगा तो यह जो है इसके basis पे प्र i vient इसके असाइन करती है यह हम हमारे आने वाले अगले लेक्चर्स में देखेंगी ठीक है